यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से लिख रहा है और वापस से देखते हैं। यहाँ पर इंस्टॉल पे मैंने क्लिक किया सारी सेटिंग करके और यहाँ पे देखिए, यहाँ पर हमारी ऐप देखिए अभी पेंडिंग बता रहा है, लेकिन अभी आ, मैंने सारी सेटिंग कर ली है। देखिए डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गया, देख सकते हैं। वीडियो में कंटिन्यू रहिए। तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप देख रहे हैं Android junction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपसे हम बातें करने वाले हैं, क्या आप भी परेशान थे, कुछ download नहीं हो रहा आपका, ऐसे दिक्कत आ रही है? तो नॉर्मली सा फ़ोन में छेड़छाड़ हो जाती है, कुछ बग आ जाता है, जिसकी वजह से दिक्कत होती है। इस प्रॉब्लम का मैं पूरा सोल्यूशन लेकर आया हूँ, कैसे कैसे क्या करना है और हंड्रेड परसेंट आपको ऐप download करके दिखाऊंगा, क्योंकि यहाँ पे पांच सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूँ। कोई सेटिंग छोड़ा नहीं हूँ, सभी सेटिंग आपको बताने वाला हूँ, पांचों सेटिंग। तो आपकी ऐप download होकर रहेगी। तो बिना किसी देर के इस वीडियो को करेंगे शुरू, और वीडियो अच्छी लगेगी ना तो सपोर्ट भी जरूर करेगा, वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब। आइए दोस्तों आगे बढ़ चलते हैं और सीख लेते हैं ना कैसे कैसे क्या करना है। आ, वापस मैं आ चुका हूँ और मैं play Store में आ चुका हूँ, ठीक है ना। आपको क्या करना है, एकदम होम पेज पे आ जाएगा play Store के, ठीक है। मैं यहाँ से क्लियर पहले सारा कुछ कर लूँ। अब आ चुका हूँ मैं play Store के होम पेज पे, ठीक है। मैं जैसे जैसे कहूँगा आपको वैसे वैसे करना होगा। यहाँ पे आपका लोगो या प्रोफाइल दिखेगा कोने पे, यहाँ तो नाम का पहला अक्षर होगा, इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। सबसे पहले जो मैं कहूँगा वह करना है। पहला सेटिंग यही है कि यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन नीचे इस सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद ऊपर के साइड एक ऑप्शन है जनरल है, उसके नीचे है नेटवर्क प्रेफरेंस, तो आपको नेटवर्क प्रेफरेंस पे क्लिक करना है। ऐप download प्रेफरेंस है तो आपको ओवर एनी नेटवर्क पे क्लिक कर देना है, ठीक है। इस वाले पे download वाले पे कर दीजिए, किस पे, ओवर एनी नेटवर्क पे, अब डन कर दीजिएगा। यहाँ से बैक आइएगा, दोबारा से अपने प्रोफाइल पे क्लिक करिएगा। दोस्तों मैं बिल्कुल अब दूसरी सेटिंग की तरफ चल रहा हूँ। यहाँ पे आपको क्या करना है, एक ऑप्शन आएगा ना मैनेज ऐप एंड डिवाइस का, इस पर क्लिक करिएगा, ठीक है। और सबसे पहले आप अपना स्टोरेज चेक करिए। जैसे हमारा जो इंटरनल स्टोरेज है एक सौ अट्ठारह जी बी का है, जिसमें से उनतीस जी बी मैंने यूज कर रखा है, मतलब जो डार्क ब्लैक है ना, इतना जगह मैंने यूज कर लिया, बाकी जगह खाली है। तो स्टोरेज होना भी बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपका ऐप नहीं download होता है, ठीक है। अब अगली सेटिंग क्या है, अगली सेटिंग यह है कि आपको ऊपर देख सकते हैं एक ऑप्शन है अपडेट अवेलेबल का, जिसके नीचे एक ऑप्शन है सी डिटेल्स, तो सी डिटेल्स पे क्लिक करिए। इसमें चेक करिए कोई एप्लीकेशन पहले से तो नहीं download हो रही है। यदि पहले से download हो रही होगी ऐसे कट कर दीजिएगा, फिर नई वाली आप download करेंगे हंड्रेड परसेंट होने लगेगा। यदि फिर भी ना download हो तो आपको क्या करना, मैं अगली सेटिंग की तरफ चल रहा हूँ, आप ध्यान दीजिएगा। आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग पे जाना है। सेटिंग में जाने के बाद नीचे यदि आते हैं तो यहाँ पर एक ऑप्शन आता है ऐप्स का, या तो मैनेज ऐप्स का, या ऐप मैनेजमेंट का, आपको इसी पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद मैनेज ऐप पे जाना है और यहाँ पे आप ढूंढ लीजिएगा कि आपका गूगल Play Store कहाँ है। ऊपर सर्च का ऑप्शन है, इसमें यदि आप लिख लेते हैं Play Store तो आ जाता है Play Store, इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे जैसे मैं कह रहा हूँ वैसे वैसे करना है। आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले तो ऐप परमिशन पे क्लिक करना है और देख लेना सब परमिशन अलाउ तो है ना, जो ना अलाउ हो, और जैसे स्टोरेज वगैरह सारा परमिशन अलाउ है ना, तो इसको अलाउ कर लीजिएगा। जैसे जो बचा है इसको भी अलाउ कर दीजिए, ठीक है। कंटेक्ट लोकेशन जो भी है इसको अलाउ कर दीजिए, ठीक है।
हमारा परमिशन अलाउ हो गया। अब यहाँ पे नीचे है आ, देख सकते हैं नीचे की तरफ आएंगे तो एक ऑप्शन है, आ, बहुत सारे ऑप्शन है, लेकिन हमें क्या करना है, स्टोरेज पे क्लिक करना है, ठीक है। स्टोरेज पे क्लिक करने के बाद क्लियर डेटा पे क्लिक करना है और क्लियर डेटा पे करने के बाद क्लियर केच का एक ऑप्शन, इस क्लियर केच पे क्लिक करके ओके कर देना है। और वापस हम Play Store में जाकर यदि कोई ऐप डाउनलोड करना चाहें ना तो आसानी से डाउनलोड हो सकती है। अब मैंने बोला था जो आखिरी सेटिंग है वो बहुत ही मतलब वर्किंग है हंड्रेड परसेंट, तो यह कैसे वर्किंग है आइए आपको बताते हैं। आपको अपने एप्लीकेशन पे ऐसे दबा के रखना है, ठीक है। अब यहाँ पे ऐप इन्फो का एक ऑप्शन दिखेगा, इस ऐप इन्फो पे क्लिक करिएगा आई बटन पे, ठीक है। अब देखिए, अब बहुत सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर एक ऑप्शन होगा, नीचे आप आते हैं तो आ, नीचे यदि आप आते हैं तो यहाँ पर आ, नीचे या ऊपर कहीं भी आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है डेटा यूजेज का। डेटा यूजेज पे यदि हम क्लिक करें, ठीक है, आ, तो यहाँ पर यदि इसमें भी कोई परमिशन है तो दे दीजिएगा, यदि नहीं है तो आपको क्या करना है, देखिए रिस्ट्रिक्ट डेटा यूजेज है, इस पर भी क्लिक कर लीजिएगा और इसमें मोबाइल डेटा अलाउ है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, स्टोरेज पे क्लिक करके क्लियर डेटा पे क्लिक करके क्लियर ऑल डेटा करके ओके कर देना है। बहुत लोग सोचते हैं कि हमारा गूगल Play Store ही डिलीट हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है, सारी सेटिंग रिफ्रेश हो जाती है, कोई जीमेल वगैरह नहीं उड़ता, सारा कुछ वैसे रहता है, बस आपकी गूगल Play Store रिफ्रेश हो जाती है और आपका जो ऐप है ना वह डाउनलोड होने लगता है। मैं लाइव दिखाऊंगा आपको सारा कुछ, मैंने ऐसे ही किया तो मेरा हुआ। यहाँ पर हम सर्च कर लें गूगल, कोई भी ऐप हम यहाँ पे सर्च कर लें, गूगल टीवी मान लीजिए डाउनलोड करना, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं गूगल टीवी शायद पहले से डाउनलोड हो, नहीं डाउनलोड है, मैं इसको इंस्टॉल पे क्लिक करता हूँ। कोई भी ऐप है ना आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। आ, जब यहाँ पे आ, जब आप क्लियर डेटा कर देते हैं तो थोड़ा सा रिफ्रेशिंग लेगा, क्योंकि मतलब ऐप जो Play Store है खुद भी अपडेट होता है, तो थोड़ा नेटवर्क अच्छा होना चाहिए। देखिए डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गया। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पर ऐप डाउनलोड होने लगा। वीडियो यदि हमारी अच्छी लगी हो ना तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। हम मिलेंगे किसी नई वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों।